सामन खान के साध्यू संतोll को डाइनर डांस करते हुए दिखाया गया है साधूं का डांस करना लोगों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया सोशल मीडिया यूजर्स का कहना है कि इससे लोगों की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंची है आपको बताते कि हुड़ हुड दबंगाने में सलमान के बैग्राउंड में साधू संथ हाथ में गिटार लेकर डांस कर रही है गाने की बीच में शिव जी, राम और कृष्ण जी को भी दिखाये गया है ट्विटर पर लोग इनी बातों पर लेकर अपना गुसा जाहिर कर रही है लोग सोशल मीडिया पर फिल्म को बैन करने की मांग कर रही है हिंदू जन जागरिती समीती ने भी इस फिल्म का विरोध करते हुए हुड हुड दबंग गाने के जरिये धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुचाने का आरोप लगाया है समीती ने अपने ट्विटर एकाउंट पर हाश्टग बॉइकॉट दबंग 3 के साथ कई ट्वीट किये है हाला कि ये पहला मामला नहीं है जब किसी गाने में साधो के भेश में लोगों को लिया गया हो साल 2007 में आई पिल्म बूल भुलाया की टाइटल सौंग को लेकर भी विवाद खड़ा हो गया था इस गाने में बैक डांसर्स बेहत कम कपड़ों में मंत्रो वाली कुर्ती पहने नजर आई थी इस विवाद के अलावा एक और बड़ा विवाद हो सकता था जिससे सल्मान खान ने समय रहते निपट लिया फिल्म दबंग 3 में पाकस्तानी सिंगर रहत फते अली खान से गाना गवाने को लेकर भी सल्मान खान चल्चा में आये थे माना जा रहा था कि इस फिल्म में रहत फते अली खान के दो गाने थे जिससे सल्मान ने हटवा दिया इस मामले में राहत पते अली खान के प्रवक्ता सल्मान एहमत का भी बयान सामने आये था उन्होंने कहा राहत पते अली खान और बॉलिवर्ड स्टार सल्मान खान की बीच कोई मदभीत नहीं है उन्होंने कहा कि सलमान खान फिल्म दबंग 3 के लिए रिकॉर्ड किये गए गानों को हटा कर केवल भारत की भावनाओं का पालन कर रही है उन्होंने पुष्टी करते हुए कहा था रहत ने सलमान की हिट फ्रेंचाइजी दबंग सीरीज की तीसरी फिल्म के लिए दो गाने रिकॉर्ड किये थे उन्होंने पिछली दोनों दबंग फिल्मों के लिए तेरे मस्ट मस्ट दो नैन और नैना बड़े दगाबाज गाये थे हर कोई इन गाने को रखना चाहता था और वे वास्तव में अच्छे थे उन्होंने आगे ये भी कहा कि यदि राहत का गाना जारी किया जाता तो विवाद होता फिल्म प्रभावित होती और कोई भी ऐसा नहीं चाहता इसलिए हमने गाना रिलीज नहीं किया ये खराब बात नहीं है सलमान खान ने जानबूच कर गाना रिलीज नहीं किया दिये गए समय में फिल्म इंडूस्री और देश की भावनाओं का सलमान खान ने पालन किया है सलमान खान पर अक्सर एंटिनेशनल होने के आरो पलकते आए हैं ऐसे में हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि जितने धूमधाम से उनकी यहां इद मनाई जाती है उतनी ही धूमधाम से वहां गणेश चतुर्ती भी मनाई जाती है जिसमें पूरा का पूरा बॉलिवर्ड शरीक होने का मौका नहीं छोड़ता